दोस्तों बहुत बहुत स्वागत है आपका एक बार फिर से आपके अपने ही चैनल Crick Bolly पर, जहां दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं साल 2000 में रिलीज हुई तीन बड़ी फिल्मों के बारे में। Salman Khan और Sanjay Dutt की Chal mere bhai, Sunil shetty और Akshay kumar की Dhadkan, और इसी के साथ साथ हम बात करेंगे Akshay kumar और Sunil shetty की Hera Pheri फिल्म के बारे में। इन तीनों फिल्मों के बारे में हम बात करेंगे, इन फिल्मों के बॉक्स ऑफिस कलेक्शन के बारे में, बजट के बारे में, हिट और फ्लॉप के बारे में, और साथ ही साथ आपको ये भी बताने वाला हूं कि इन तीनों फिल्मों ने अपने पहले दिन यानी कि ओपनिंग डे पर कितना बॉक्स ऑफिस कलेक्शन किया था और किस फिल्म ने मारी थी बाजी। तो चलिए दोस्तों वीडियो स्टार्ट करते हैं और सबसे पहले बात करते हैं Hera Pheri फिल्म के बारे में। तो 31 मार्च साल 2000 में रिलीज हुई थी ये फिल्म। Akshay kumar, परेश रावल और Sunil shetty इस फिल्म में अहम किरदारों में नजर आए थे। फिल्म को डायरेक्ट किया था प्रियदर्शन ने और तकरीबन साढ़े सात करोड़ रुपए के बजट में बनी थी ये फिल्म। ओपनिंग डे पर उतना खास कारोबार इस फिल्म ने किया नहीं था। अपने पहले दिन इस फिल्म ने सिर्फ चौंसठ लाख रुपए कमाए थे, 64 lakh. Box office India life time इस फिल्म ने ठीक ठाक कमाई की, तकरीबन तेरह करोड़ रुपए कमाए और पूरे वर्ल्ड में 22 करोड़ रुपए कमाए। और ये कॉमेडी क्राइम म्यूजिकल फिल्म थी और फिल्म बॉक्स ऑफिस पर सेमी हिट साबित हुई। अब अगर बात करें Dhadkan फिल्म की तो 11 अगस्त साल 2000 में रिलीज हुई थी ये फिल्म। Akshay kumar, Shilpa Shetty और Sunil shetty इस फिल्म में अहम किरदारों में नजर आई थी। फिल्म को डायरेक्ट किया था धर्मेश दर्शन ने और तकरीबन 10 करोड़ रुपए के बजट में बनी थी ये फिल्म। ओपनिंग डे पर इस फिल्म ने ठीक ठाक कारोबार किया था। अपने पहले दिन इस फिल्म ने तकरीबन 80 लाख रुपए कमाए थे। Box office India life time इस फिल्म ने 14 करोड़ रुपए कमाए और पूरे वर्ल्ड में 27 करोड़ रुपए कमाए और ये फिल्म बॉक्स ऑफिस पर एवरेज साबित हुई थी। अब अगर बात करें Chal mere bhai फिल्म की तो ये फिल्म रिलीज हुई थी 5 मई साल 2000 में। Karishma Kapoor, Salman Khan और Sanjay Dutt इस फिल्म में अहम किरदारों में नजर आए थे। फिल्म को डायरेक्ट किया था डेविड धवन ने और तकरीबन 14 करोड़ रुपए इस फिल्म का बजट था। ओपनिंग डे पर इस फिल्म ने काफी अच्छा कारोबार किया, जो कि उस टाइम की एक अच्छी ओपनिंग कह सकते हैं आप। एक करोड़ पांच लाख रुपए कमाए इस फिल्म ने अपने पहले दिन। बॉक्स ऑफिस इंडिया पर बुरी तरह से पिट गई थी ये फिल्म। 11 करोड़ पैंसठ लाख रुपए कमाकर ढेर हुई ये फिल्म इंडिया में और पूरे वर्ल्ड में सिर्फ 23 करोड़ रुपए कमाए और फिल्म बॉक्स ऑफिस पर फ्लॉप साबित हुई। तो दोस्तों अब अगर बात करें बाजी की तो यहां पर Dhadkan फिल्म इन तीनों फिल्मों में सबसे आगे रही। लेकिन दोस्तों आपको इन तीनों फिल्मों में कौन सी फिल्में सबसे ज्यादा पसंद, कमेंट में जरूर बताइएगा। Thank you.